C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरपस्तुत है कक्षा पांच की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का पाठ चार खाएं आम बारहूं महीने प्रिष्ट पैंटीस कुछ बच्चे खाने के डिबे में खाना देखते हुए कुछ बाते कर रहे हैं नीतु बोली अमन के डिबे में तो मिठी पुरी है अमन बोला नीतु आलू की सबजी लाई है प्रिष्टी ने कहा मैं भिंडी लाई हूँ अमन ने कहा नीतु लगता है तुम्हारे आलू तो खराब हो गए हैं प्रीती बोली हाँ इन्हें मत खाओ कहीं तुम्हारा पेट खराब न हो जाए अरे तुम ये भिंडी ले लो ना चर्चा करो अमन को क्यों लगा कि आलू खराब हो गए हैं क्या तुमने कभी ऐसा खाना देखा है जो खराब हो गया हो तुम्हें कैसे पता चला कि वह खराब हो गया है प्रीती ने नीटू को आलू खाने से मना किया तुम्हें क्या लगता है कि यदि नीटू वह खा लेती तो क्या होता? प्रिष्ट 36 लिखो रसोई घर में से खाने की कुछ चीजें चुन कर लिखो जो दो-तीन दिन में खराब हो सकती है हफते भर तक खराब नहीं होंगी महिने भर तक खराब नहीं होंगी अपने दोस्त की सूची देखो और उस पर चर्चा करो क्या तुम्हारी सूची हर मौसम में यही रहेगी? क्या बदलेगा? तुम्हारे घर पर खाना खराग हो जाता है, तो तुम उसका क्या करते हो? बीजी ने लौटाई ब्रेड अमन की बीजी बाजार से ब्रेड लेने गई दुकान पर काफी भीड थी जल्दी में दुकानदार ने ब्रेड का एक पैकेट दिया पर बीजी ने पैकेट देखकर उसे लौटा दिया क्या तुम पैकेट की तस्वीर देखकर अनुमान लगा सकते हो? कि बीजी ने पैकेट क्यों लौटा दिया होगा? उन्हें ब्रेड खराब क्यों लगी? पता करो खाने की किनी दो चीजों के पैकेट देखो पैकेट पर दी गई जानकारी से हमें क्या-क्या पता चलता है? जब तुम बाजार से कोई सामान खरीदेते हो, तो पैकेट पर लिखी कौन सी जानकारी देखते हो? प्रिष्ट, 37 खाना कैसे होता है? खराब प्रयोग पूरी कक्षा मिलकर यह प्रयोग करे रोटी या ब्रेड के एक टुकडे पर पानी की कुछ भूने डाल कर एक डिब्बे में बंद कर दो कुछ दिन तक ब्रेड को रोज देखो जब तक तुम्हें ब्रेड पर कुछ बदलाव ना दिखे तालिका को चाट पर बनाओ और पूरी कक्षा में चड़्चा करने पर तालिका को रोज भरो दिन एक ब्रेड में बदलाव चूने से गंध से हैंड लेंस से देखने में रंग में इसी तरह छे दिन की तालिका बनाओ पता करो इस बदलाव का क्या कारण हो सकता है ब्रेड पर फफूंदी कहां से आई होगी अलग अलग खाना कई तरह से खराब हो सकता है कुछ खाना जल्दी खराब होता है तो कुछ देर में खाना किन कारणों से और किन इस्थितियों में जल्दी खराब हो सकता है उसकी सूची बनाओ प्रिष्ट 38 दी गई तालिका में एक तरफ खाने की कुछ चीजों के नाम है और दूसरी तरफ उन्हें एक दो दिन तक खराब होने से बचाने के कुछ घरेलू उपाए है खाने की चीजों का उनके उपाए से लाइन बना कर मिलान करो चीजें दूद, पके हुए चावल, हरा धनिया, प्यास लहसुन, घरेलू उपाए एक कटोरे में डाल कर पानी के बर्तन में रखते हैं दूसरा उपाए, गीले कपड़े में लपेट कर रखते हैं उपाए तीन, उबालते हैं उपाए चार, खुले में रखते हैं नमी से बचा कर चित्ती बाबू और चिन्ना बाबू ने बनाया मामिडे तांडरा चित्ती बाबू और चिन्ना बाबू आंदर प्रदेश के आत्रेया पुरम गाओं में रहते हैं छुट्टियों में उन्हें आम के बाग में खेलना बहुत पसंद है जब पेड आम से लदे होते हैं उन्हें कच्चे आम को काट कर नमक मिर्च लगा कर खाना भी बहुत पसंद है उनके घर पर उनकी अम्मा कच्चे आम को अलग-अलग तरह से पकाती है वे आम का अचार भी तीन-चार तरीके से बनाती है आम का यह अचार साल भर तक चलता है अगले मौसम के आने तक एक दिन शाम को खाना खाते समय चिन्ना बाबु ने कहा अम्मा इतने सारे आम पके रखे हैं उनका मामिडी तांडरा यानि आम पपड बनाओ नाम फिर उनके अपपा ने कहा यह तो चार हफ़तों का मेहनत वाला काम है अगर तुम दोनों भी मदद करोगे तो ही हम सब मिलकर मामिडी तांडरा बनाएंगे भाईयों ने मदद के लिए जल्दी से हामी भर दी अगले दिन सुभा दोनों भाई अपने अपपा के साथ बाजार गए वहां से चटाई कैजूरीना पेड के डंडे नारियल से बनी रसी गुड और चीनी खरीत कर लाए प्रेश्ट 49 अम्मा ने आंगन में एक कोना ढुणा जहां दिन भर अच्छी धूप आती हो यहां दोनों भाईयों ने डंडों से एक उचा मचान बनाया उन्होंने उस मचान पर रसी की साहयता से चटाई बांधी अगले दिन अपपा ने सबसे ज्यादा पके हुए आम अलग-अलग छांटे सभी ने मिलकर आम का गूदा निकाला फिर एक बड़े से बरतन पर पतले सूती कपडे से आम के रस को च्छाना ताकि गूदे में आम के रेशे ना रहें प्रेश्ट चालीस चिट्टी बाबु ने गुड को अच्छे से तोड़ा ताकि उसमें बिलकुल गांठ ना रहे फिर उन्होंने आम की रस में बराबर मात्रा में गुड और चीनी डाली चिन्ना बाबु ने उसे बड़े चम्मत से खूब अच्छी तरह मिलाया अम्मा ने इस मीटे गुदे की एक पतली सी परत चटाई पर फैला दी फिर उसे धूप में सूखने के लिए छोड दिया दिन चिपने पर उन्होंने चटाई को एक साड़ी से ढख दिया अगले दिन उन्होंने फिर से आमों का गुदा निकाला उसमें चीनी गुड डाला फिर पिछले दिन वाली आम की परत पर एक और परत जमा कर दी चौथे दिन से अम्मा ने बाकी का काम चिन्ना बाबू और चिट्टी बाबू को खुद करने को कहा दोनोंने मिलकर ऐसी ही कई परतें जमाई अगली चार हफ़ते तक उन्हें यही चिन्ता रही कि कहीं बारिश न हो जाए चार हफ़ते बाद आम पापड की परत पर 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 परत चार सेंटिमीटर की हो गई और एक सुनहरी बिछोनी की तरह लगने लगी कुछ दिन बाद भानुमती ने कहा अब आम पापड तयार है कल हम उसे निकाल कर उसके टुकडे काटेंगे अगले दिन उन्होंने आंगन में मचान पर से चटाई हटाई आम पापड की परत को छोटे टुकडों में काटा और अपना बनाया हुआ आम पापड चखा चिन्ना बाबू बोले वाह मज़ा आ गया आखिर अपना हाथ भी तो लगा है इसमें लिखो आम के गुदे में गुड और चीनी मिला कर दूप में क्यों सुखाया होगा बाबा ने आम पापड बनाने के लिए सबसे पके हुए आम पहले क्यों छाटे भाईयों ने मामिडी तांडरा कैसे बनाया अलग-अलग चरण समझाओ प्रिष्ट एक्तालीस तुम्हारे घर में कच्चे वा पके हुए आम से क्या-क्या बनाते हैं तुम्हें कितनी तरह के अचार के बारे में पता है सूची बनाओ तथा कक्षा में साथियों से उस पर बातचीत करो पता करो और चरचा करो क्या तुम्हारे घर पर कोई अचार बनाता है कौन सा अचार कौन बनाता है उन्होंने ये तरीका किस से सीखा तुम्हारे घर में बनने वाले किसी एक अचार बनाने में किन चीजों का इस्तेमाल होता है अचार बनाने का क्या क्या तरीका है पापड, चटनी, बढ़ियां, सौस, आधी तुम्हारे यहाँ कैसे बनाते हैं? पुने से कोलकता तक रेल गाड़ी से जाने में दो दिन लगते हैं अगर तुम्हे उस सफर में जाना हो तो तुम खाने में क्या ले जाना पसंद करोगे? उसको पैक कैसे करोगे? सब मिलकर ब्लैक बोर्ड पर एक सूची बनाओ सबसे पहले क्या खाओगे? हम क्या समझे? शीशियों में अचार रखने से पहले शीशियों को धूप में सुखाया जाता है क्यों? अगर किसी शीशी में थोड़ा पानी रह जाए तो क्या होगा? क्या तुम्हें ब्रेड वाला प्रयोग याद है? आम को पूरे साल चलाने के लिए उसका अचार, आम पापड, चटनी, टौफी, रस आदी कई चीजें बनाते हैं कुछ और खाने की चीजों के नाम लिखो जिनहें लंबे समय तक चलाने के लिए उनसे अलग-अलग तरह की चीजें बनाते हैं खाएं आम बारहूं महीने अभी आप सुन रहे थे कक्षा पांच की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का चौथा पाठ प्रस्तुती, C-I-E-T, N-C-E-R-T, नई दिल्ली, भारत